हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ गुजिया की रेसिपी, जो कि हम सभी को बहुत ही पसंद होती है गुजिया। तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ मूंगफली और सेवई की बनी हुई गुजिया। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी मैं आपके साथ में ये गुजिया की रेसिपी शेयर करती हूँ, जिससे कि आप भी इस होली पे इस गुजिया को बना के इसे इंजॉय कर सकें। तो गुजिया बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हमने यहाँ पे एक चम्मच देसी घी डाल लिया है। इसमें हम ड्राई फ्रूट्स को डाल के थोड़ा सा इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसमें काजू और बादाम डाल दी हूँ। इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, यानी कि गोल्डन ब्राउन होने तक। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स और यहाँ पे आप ऐड करके इसे फ्राई कर लें। तो ये देखिए, अब ये फ्राई हो गए तो इसे हम निकाल लेंगे। और ठंडा हो जाने के बाद में इसे बारीक कट करके इसका हम उपयोग करेंगे आगे। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच घी इसमें और डाल रही हूँ और घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब इसमें मैं यहाँ पे सेवई डाल के इसे हम भून लेंगे। तो ये देखिए, एकदम बारीक वाली सेवई हमने ली है। इसे हमें डाल के इस घी में अच्छे से इसे भून लेना है, जिससे कि ये भी अच्छे से एकदम गोल्डन ब्राउन हो जाए। और इसे हमें भूनते समय ध्यान रखना है कि हमें हाई फ्लेम पे नहीं, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम भूनेंगे, जिससे कि जो सेवई अच्छे से भून जाएगी। और यदि आप हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ये जल जाएगी और अच्छे से भूनेगी नहीं। तो ये देखिए, हमारी जो सेवई है ये भी देखिए अच्छे से भून गई है। ये देखिए, इसका जो कलर है वो देखिए चेंज होने लगा है। तो थोड़ा सा इसे हम और भून लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये जो हमारी सेवई एकदम परफेक्ट भुन गई है। तो अब इसे हम यहाँ पे गैस के फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए, एकदम परफेक्टली हमारी जो सेवई है अच्छे से भुन गई है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे। तो इसे हम प्लेट में निकाल के इसे हम ठंडा होने देते हैं। तब तक हम इसके लिए डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो डो लगाने के लिए यहाँ पे हमने ये मैदा ले लिया है। यहाँ पे बीच में थोड़ा सा मैंने इस तरह से इसे स्पेस बना दिया है। इसमें हम डाल देंगे ऑयल।
तो इसमें हमें ऑयल का उपयोग इतना करना है जैसे कि हमें जो मैदे के साथ में इस ऑयल को अच्छे से मिक्स करें तो ये जो बाइंड करें तो अच्छे से बाइंड हो जाए, ये टूटे नहीं। तो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे ऑयल को डाल के इसे इसमें अच्छे से मिक्स करना है, जिससे कि जो मैदे के रेसे रेसे में ऑयल अच्छे से मिक्स हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हमें मैदे में ऑयल को डाल के इसका जो मोवन है हमें तैयार करना है। तो ये देखिए इस तरह से इसे बांधने पे टूट नहीं रहा है, अच्छे से बंध गया है, यानी कि जो मोवन है हमारा परफेक्ट लग गया है। तो अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका हम डो लगा के तैयार कर लेंगे। तो डो हमें एकदम हार्ड भी नहीं लगाना है और सॉफ्ट भी नहीं, मीडियम हम इस तरह से इसे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, उसका मीडियम डो हम लगा के तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, ये देखिए ये जो हमारा डो है अच्छे से बन के तैयार हो गया है। तो इसे हम थोड़ा सा इस तरह से इसे मसल लेंगे। तो इस तरह से थोड़ा सा मसल के डो को जो है थोड़ा स्मूथ कर लेंगे, यानी कि इसे चिकना तैयार कर लेंगे।
तो ये लीजिए दोस्तों, ये हमारा डो है जो एकदम परफेक्ट लग के तैयार हो गया है। तो इसे हम ढक के थोड़ा साइड में रखते हैं, तब तक हम जो अपनी स्टफिंग है गुजिया की वो तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये एक कप मावा लिया है। तो मावा को इस तरह से पहले हम हाथ से इसे क्रम्बल कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ये घर का मावा लिया है। यदि आप मार्केट का मावा ले रहे हैं तो उसे भी थोड़ा सा कढ़ाई में डाल के मीडियम फ्लेम पे उसे थोड़ा सा भून लें, जिससे कि जो मावा है एकदम फ्रेश हो जाएगा। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे इस मावा को अच्छे से क्रम्बल कर लिया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे एक कप भुनी हुई मूंगफली को। इस तरह से हमने इसे बारीक पीस के तैयार किया है। मूंगफली को भून के उसके छिलके को हटा के इस तरह से इसे बारीक पीस के यहाँ पे हमने उपयोग किया है। और अब इसमें हम सेवई डाल देंगे, जिसको कि हमने पहले ही भून के तैयार किया था। अब इसी के साथ में इसमें हम डाल देंगे ये ड्राई फ्रूट्स, जिसको कि बादाम और काजू को हमने जो पहले ही तला था उसको हमने इसे बारीक कट करके डाल दिया। इसी के साथ में मैं यहाँ पे इसमें थोड़ी सी किशमिश डाल रही हूँ। दो टेबल स्पून इसमें मैं यहाँ पे नारियल का बुरादा यानी कि खोपरा डाल रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे हम ये इलायची पाउडर। तो मैंने यहाँ पे दो तीन इलायची को इसे क्रश करके डाल दिया है। अब इन सभी को पहले हम मिक्स कर लेंगे, उसके बाद इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे पहले सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हमने यहाँ पे इसको सभी को अच्छे से मिक्स कर लिया। तब इसमें हम डाल देंगे लगभग डेढ़ से दो कप के करीब बारीक पिसी हुई चीनी। तो आप चाहे यहाँ पे चीनी का बुरादा का भी उपयोग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे चीनी को पीस के यहाँ पे उपयोग किया है। अब चीनी को भी हम इन सभी के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी स्टफिंग जो है तैयार हो गई। तो मैं यहाँ पे इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। तो चलिए दोस्तों, हमारी स्टफिंग जो है तैयार हो गई है। अब हम गुजिया बना लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, डो को एक बार हम थोड़ा सा मसल लेंगे और इसको हम इसके छोटे छोटे पोर्शन तोड़ के तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे इसके छोटे छोटे पोर्शन तोड़ लिए हैं। एक टुकड़े को ले लेंगे और बाकी को हम ढक के साइड में रख देंगे और इस तरह से रोल करते हुए इसका हम इसे छोटा पेड़ा बना लेंगे। थोड़ा सा सूखा मैदा लगा लें और इसको हम एक पूरी की तरह बेल के तैयार कर लेंगे। तो यह देखिए, इस तरह से हल्का सा इसे सूखा मैदा लगा लेंगे और इसको हम इस तरह से इसे पूरी की तरह बेल के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे ये जो पूरी है बना के तैयार कर ली है। इस तरह से हमें जो पूरी है बना के तैयार करनी है गुजिया बनाने के लिए। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे गुजिया बनाने वाला मोल्ड लिया है। ये मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। तो इसके ऊपर से हमने इसे पूरी को डाल दिया है और बीच में थोड़ा सा हमने स्पेस बना दिया है, यानी कि जो मोल्ड के अकॉर्डिंग। अब इसमें हम ये स्टफिंग डाल देंगे और इसके किनारे में हम पानी लगा देंगे जिससे कि अच्छे से चिपक जाए। फ्राई करते समय ये खुलेंगे नहीं। तो इस तरह से हमने यहाँ पे पानी लगा दिया। इस तरह से इसे हम मोल्ड को ऐसे फोल्ड कर देंगे और अच्छे से इसे हम प्रेस कर देंगे जिससे कि अच्छे से चिपक जाए और जो एक्स्ट्रा डो है उसे हम निकाल लेंगे।
तो ये देखिए, इस तरह से हम एक्स्ट्रा डो को निकाल लेंगे और इन सभी को हम एक साथ ऐसे इकट्ठा करते जाएँगे। बाद में इसे भी हम अच्छे से मसल के इसका भी हम इसे छोटा टुकड़ा बना के उसे भी हम गुजिया बना लेंगे। ये देखिए, एक गुजिया देखिए हमारी बन के तैयार हो गई है। इसी तरह से हम सभी गुजिया को बना के तैयार करेंगे। तो इसे हमने यहाँ पे एक प्लेट में रख लिया है। इसे हम साफ किचन टॉवल से इसे ढक के साइड में रख देंगे और इस सेम प्रोसेस से हमने यहाँ पे ये दूसरा टुकड़ा लेके उसका हमने इसे रोल करके पेड़ा बना लिया है। इसे भी हम इसकी पूरी बना लेंगे। तो ये देखिए, ये तुम्हारी दूसरी पूरी भी बनके तैयार हो गई है। तो अब हम यहाँ पे फिर से इसे मोल्ड के ऊपर इसे पूरी को डाल देंगे और इसमें भी हम स्टफिंग ऐसे रखेंगे और साइड में हम पानी लगा देंगे। पानी लगाना हम नहीं भूलेंगे। तो इस तरह से हम साइड में पानी लगा देंगे और इसको भी हम ऐसे फोल्ड कर देंगे और अच्छे से प्रेस कर देंगे। तो बस ये जो एक्स्ट्रा डो है उसको हम ऐसे निकाल देंगे, यानी कि जो इसे पूरी का जो बाहर वाला भाग है मोल्ड से उसको हम निकाल देंगे और सभी को हम एक पास इकट्ठा करते जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए हमारी दूसरी गुजिया भी बन गई। सेम प्रोसेस से हम सभी गुजिया को बना के तैयार कर लेंगे। तो इसे भी हम ऐसे प्लेट में रख के इसे ढक के साइड में रखेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमने यहाँ पे इस तरह से इसे गुजिया बना के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इसे हम बिना किसी देरी फ्राई करते हैं। तो इस गुजिया को फ्राई करने के लिए इधर हमने कढ़ाई में ऑयल डाल के रख दिया था। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें हम एक एक करके गुजिया को डाल देंगे। तो इसे एक बार में हम ज़्यादा गुजिया नहीं डालेंगे, सिर्फ तीन चार गुजिया ही डाल के इसे हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए ऑयल हमारा अच्छे से गर्म है। तो इसमें हमने यहाँ पे इसे गुजिया को डाल दिया है। तो मैं यहाँ पे इसमें से चार गुजिया डाल दे रही हूँ। तो इसे थोड़ा फ्राई हो जाने पे इसे ऐसे पलट देंगे। दोनों साइड से पलट के इसे हमें अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे पलट के दोनों साइड से गुजिया को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, ये देखिए हमारी एकदम गुजिया जो है एकदम परफेक्ट फ्राई होकर तैयार हो गई है। तो इसे हम निकाल लेंगे। सेम प्रोसेस से हम बाकी सभी गुजिया को भी हम फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो इसे भी दोनों साइड से अलट पलट के हम इसे फ्राई कर लेंगे अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए दोस्तों, ये एक साइड से इसे हल्का सा फ्राई हो गई। तो इसके दूसरे साइड में हम इसे टर्न कर लेंगे। और दोनों साइड से देखिए हमारी गुजिया जो है एकदम परफेक्ट फ्राई हो गई है। तो बस अभी इन्हें हम निकाल लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी जो मावा और मूंगफली और सेवई से बनी हुई गुजिया है एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गई हैं। तो दोस्तों आप भी इस होली पे इस गुजिया की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कम खोआ में बनने वाली बहुत ही स्वादिष्ट गुजिया की रेसिपी दोस्तों, एक बार आप भी इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आप भी इस गुजिया की रेसिपी को ट्राई कीजिए और इसके मज़े उठाइए। और दोस्तों यदि आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली इसी नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहेगी, आपसे मिस नहीं होगी। तो दोस्तों आप भी इसे बनाइए, इसके मज़े उठाइए। जल्दी मिलते हैं मैं कैसे ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।